दोस्तों, हाल ही में Sony TV के द्वारा business reality show Shark Tank India की शुरुआत की गई। इसका पहला सीजन खत्म हो चुका है और पहले ही सीजन में ऑल ओवर इंडिया में ये शो बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो चुका है। इस शो में दोस्तों Sharks यानी जज होते हैं जो कि इंडिया के टॉप मोस्ट बिजनेसमैन और इन्वेस्टर होते हैं और इनके सामने इंडिया के नए नए entrepreneurs जो अपने प्रोडक्ट्स को, अपने बिजनेस को, अपने business model को इनके सामने प्रेजेंट करते हैं और अपने बिजनेस में इन्वेस्टमेंट करने के लिए कन्वेस्ट करने की कोशिश करते हैं। किसी भी Sharks को यानी जज को अगर इनके बिजनेस में, इनके प्रोडक्ट में इंटरेस्ट होता है तो वो अपनी इक्विटी के अनुसार इसमें इन्वेस्ट करता है। और दोस्तों इसी तरह के एक प्रोडक्ट सब्जी टोकरी को लेकर Bihar Bhagalpur के रहने वाले nikki jha और Rashmi Jha इस शो में आए। इन्होंने अपने इस business idea को जजों के सामने प्रेजेंट किया। जजों को इनका आइडिया पसंद भी आया, लेकिन दोस्तों इनके product design पर सवाल उठाते हुए चारों जजों ने इनके business idea को रिजेक्ट कर लिया। shark tank india से अपने business idea को रिजेक्ट होने के बाद भी इन्होंने हार नहीं मानी और अपने बिजनेस पर काम करते रहे और इसी के चलते दोस्तों इनका ये startup आज 50 लाख के बिजनेस को पार कर चुका है। तो आइए दोस्तों आज के इस वीडियो में हम इनकी कंप्लीट startup story, इनकी success story और इनके business model को देखते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं आदित्य सेवक और आप देख रहे हैं ADtalks YouTube channel. Nikki Jha और Rashmi Jha Bihar Bhagalpur के रहने वाले हैं। इनके फादर एक फिजिक्स के टीचर थे। निक्की ने बारहवीं तक अपनी पढ़ाई अपने ही शहर में कंप्लीट करने के बाद आईआईटी का एंट्रेंस एग्जाम दिया, जिसे वो क्लियर ना कर पाए। जिसके बाद इनके फादर ने इनका एक प्राइवेट कॉलेज में बीटेक में एडमिशन करा दिया। यहाँ से अपनी बीटेक कंप्लीट करने के बाद इन्होंने नालंदा यूनिवर्सिटी से अपनी मास्टर्स की पढ़ाई कंप्लीट की, जिसके बाद 2019 में इन्होंने Saptkrishi नाम से अपने startup को शुरू किया। फिलहाल दोस्तों ये अपने startup के साथ आईआईटी कानपुर से product design में पीएचडी भी कर रहे हैं। तो आइए दोस्तों हम देखते हैं कि इनके माइंड में ये business idea आया कैसे। जब दोस्तों इन्होंने अपनी बैचलर कंप्लीट करने के बाद मास्टर्स के लिए नालंदा यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया तो इनके पास तब इनोवेशन करने के लिए कई आइडियाज़ थे। और दोस्तों इसी के चलते हुए इन्होंने सब्जी टोकरी के बारे में सोचा, क्योंकि दोस्तों एक रिपोर्ट के अनुसार हमारे देश में उगाए जाने वाले फल और सब्जी का चालीस परसेंट भाग हर साल खराब हो जाता है। और दोस्तों इससे हर साल हमारे देश को लगभग दो लाख करोड़ का नुकसान होता है। हमारे यहाँ पे गाँवों में फल और सब्जी की खेती तो बम्पर होती है, लेकिन इसे उगाने वाले किसान और इसे बेचने वाले लोगों को इससे कभी भी मुनाफा नहीं मिल पाता। फल और सब्जियां खराब होने के कारण किसान इसे सड़कों पर फेंक देते हैं और हर रोज सैकड़ों टन सब्जियां फल हमारे देश में बर्बाद होते हैं, जिससे किसानों और सब्जी बेचने वालों को काफी नुकसान होता है। दोस्तों इन्हीं सब चीजों को ध्यान में रखते हुए इन्होंने सब्जी टोकरी को बनाया, जिससे किसानों के फल और सब्जी को सुरक्षित रखा जा सके। दोस्तों इनके इस प्रोडक्ट से सब्जियों को लगभग तीस दिन तक सुरक्षित रखा जा सकता है। आइए दोस्तों अब हम देखते हैं कि इनका ये प्रोडक्ट काम कैसे करता है। सबसे पहले दोस्तों इन्होंने अपने प्रोडक्ट को कूलिंग रेफ्रिजरेटर के साथ डिजाइन किया था, लेकिन इनकी बहन रश्मि ने कहा कि ये कोई नया नहीं है, इस टाइप के प्रोडक्ट मार्केट में बहुत सारे अवेलेबल हैं। यदि नॉन कूलिंग के साथ ऐसी कोई टेक्नोलॉजी बनाओ आप, तब ये किसानों के लिए यूजफुल भी होगा और ये नया आइडिया भी कहा जाएगा। बस इसी आइडिया पे काम करते हुए इन्होंने सब्जी टोकरी को बनाया। दोस्तों इसमें एक टेंट और एक डिवाइस होता है। दोस्तों इसमें लगा चैम्बर हाई ह्यूमस जोन को क्रिएट करता है, जिससे बैक्टीरिया और फंगस को होने से रोका जाता है। साथ ही साथ दोस्तों इसमें एक डिवाइस लगी हुई होती है जो कि एथिलीन गैस को कैप्चर करती है।
और इस वजह से फल और सब्जी का जो पकने का टाइम होता है वो टाइम पीरियड बढ़ जाता है। दरअसल दोस्तों फल और सब्जी एथिलीन गैस के कारण पकती है और फल और सब्जी का ख़राब होने का सबसे बड़ा कारण होता है एक टाइम के बाद ये सब्जियां दोस्तों पक जाती हैं तो उसके दो से तीन दिन बाद सड़ना शुरू हो जाती हैं। अगर आप इनके पकने के टाइम पीरियड को बढ़ा देते हो, फल और सब्जियों को हम ज़्यादा दिनों तक सुरक्षित रख सकते हैं। बस इसी चीज़ पे दोस्तों काम कर रहा है ये सब्जी टोकरी, जो कि फल और सब्जियों के पकने का जो टाइम पीरियड होता है उसको बढ़ा देता है, जिसके कारण ये ज़्यादा दिनों तक सुरक्षित रहती है। सब्जी टोकरी को चलाने के लिए सिर्फ 10 वाट इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत होती है और साथ ही एक वीक में सिर्फ 2 लीटर पानी की ज़रूरत होती है। इनके इस प्रोडक्ट की कॉस्ट लगभग दस हज़ार के आसपास होती है और इनका ये कहना है कि ये किसानों के लिए बहुत ही सस्ता है, क्योंकि दोस्तों हर रोज़ किसान इससे भी कहीं गुना ज़्यादा कीमत की सब्जियों और फलों को फेंक देते हैं। और दोस्तों इस प्रोडक्ट की सबसे बड़ी खासियत यह है कि इसको कहीं भी ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है। इंडिया के कहीं भी लोकेशन पर ले जाकर आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। आइए दोस्तों हम देखते हैं कि इनका फ्यूचर प्लान क्या है। दोस्तों ये अपने प्रोडक्ट को अभी सीधे ग्राहकों को नहीं बेच रहे, ये सी एस आर और कंपनियों को अपने प्रोडक्ट को बेच रहे हैं। इनके पास कुछ ही महीनों में ओवर ऑर्डर्स आ चुके हैं और अभी तक लगभग 50 लाख रुपए तक का बिजनेस भी कर चुके हैं ये। साथ ही साथ दोस्तों ये एक ऐसा प्लान भी कर रहे हैं जिससे इस प्रोडक्ट पे सब्सिडी मिले और किसान इसे सस्ते में खरीद सके। और दोस्तों जल्द ही ये अपने इस प्रोडक्ट का रेंट मॉडल भी लॉन्च करने वाले हैं, जिससे किसान इसे रेंट पर ले सकते हैं और अपने फल और सब्जियों को ख़राब होने से बचा सकते हैं। इनका इस साल के एंड तक 6 करोड़ तक के बिजनेस का टारगेट है। तो दोस्तों आज की हमारी startup story, success story और ये business model आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और ऐसे इंटरेस्टिंग startup story और बिजनेस रिलेटेड वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।